Hello friends, welcome to UPSC NiTi। हम देखने जा रहे हैं हमारा REPORTS और INDICES इसका पार्ट टू। जी हम ना हमारा जो पहला पार्ट था इसका मुझे लगा था कि बहुत ही ज़्यादा फैक्चुअल है, आपको पसंद आएगा या नहीं, लेकिन आपका रिस्पॉन्स जो था उसके बारे में बहुत ही अच्छा था। सो हम ये अभी पार्ट टू ला रहे हैं। इसमें हम कुछ जो यूएन द्वारा जो REPORTS पब्लिश किए जाते हैं वो देखेंगे, और जो बाकी मतलब ये मैं तीन से चार पार्ट में कंप्लीट करने की प्रयास करूंगा। और ये ज़्यादा पार्ट क्यों बना रहा हूँ, क्योंकि है ना इसमें बहुत ही ज़्यादा फैक्चुअल डाटा है, अगर एक ही बार देखोगे तो बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो जाओगे। सो that हमें क्या करना है कि इसको जैसे कि हमने कहा कि रिपीट कीजिए जितनी बार हो सके, दो या तीन बार इसको रिपीट कर दीजिए, सो that आपको ये ज़्यादा से ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं हमारे आज का रिपोर्ट और इंडाइसेस का पार्ट टू, जिसमें हम कवर करने वाले हैं कुछ यूएन और यूएन की जो कुछ स्पेशलाइज एजेंसीज है उनके REPORTS। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं सबसे पहले अनकटैड। ठीक है, तो ये सबसे पहले अनकटैड क्या है, तो United Nations Conference on Trade and Development. ठीक है, ये ट्रेड और डेवलपमेंट के बारे में यूनाइटेड नेशन की कॉन्फ्रेंस है और इसके द्वारा कौन से रिपोर्ट पब्लिश किए जाते हैं वो हम देखते हैं। देखिए सबसे पहले क्या है, वर्ल्ड इन्वेस्टमेंट रिपोर्ट। ठीक है, तो यहाँ पे है देखिए ट्रेड है, ट्रेड के लिए सबसे पहले इन्वेस्टमेंट चाहिए, तो इन्वेस्टमेंट के बारे में जो कोई रिपोर्ट लाया जाता है वो लाया जाता है वर्ल्ड जो हमारा अनकटैड है इसके द्वारा लाया जाता है, ऐसा याद रखिए। Next is the trade and development report, तो ये तो ऑब्वियस है, इसके नाम में भी है ट्रेड एंड डेवलपमेंट, तो ये रिपोर्ट यही लाएगा, ये हम मतलब ऐसे गेस भी कर सकते हैं। Next is the technology and the innovation report, तो देखिए जहां पे ट्रेड आएगा, ट्रेड के लिए जितना ज्यादा बढ़ेगा, मतलब हमें प्रोडक्टिविटी जितनी ज्यादा होगी उस मतलब जो हमारी प्रोडक्टिविटी जितनी ज़्यादा बढ़ाने के लिए हमें टेक्नोलॉजी अच्छी लगेगी, और साथ ही साथ टेक्नोलॉजी और इनोवेशन ये कोरिलेट कर सकते हैं, तो ऐसे हम इसको याद रखेंगे। Next is least developed countries report, तो ये बात भी ऐसी ही है, जितनी ज़्यादा ट्रेड होगी उतनी ज़्यादा मतलब एक डेवलपमेंट के चांसेस ज़्यादा होगी, तो ट्रेड कम है इस वजह से लीस्ट डेवलप कंट्रीज है, ऐसे इसको याद रखिए। Next is the information economy report. ठीक है, तो यहाँ पे भी डेवलपमेंट ऐसे इसको इकोनॉमी जो है इसके बारे में एक कुछ मतलब एक वाइल्ड गेस के लिए मैं आपको कुछ बातें जो है वो यहाँ पे बता रहा हूँ, तो एक बार फिर से देख लेते हैं। World investment report, trade and development report, technology and innovation report, least develop least developed countries report and last is information economy report. अब देखते हैं हमारे REPORTS जो पब्लिश किए जाते हैं डब्ल्यू एच ओ द्वारा, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन द्वारा। तो देखिए सबसे पहले कौन सा है, वर्ल्ड हेल्थ स्टैटिस्टिक। ठीक है, वर्ल्ड हेल्थ स्टैटिस्टिक बेसिकली जो कोई भी हमारे हेल्थ रिलेटेड होते हैं ना, ड्रग्स छोड़ के, ठीक है, ड्रग्स छोड़ के जो कोई भी हमारा हेल्थ रिलेटेड है वो डब्ल्यू एच ओ के अंडर आता है। तो देखिए world health statistic, after that ambient air pollution report, ambient air pollution report, और ये इस साल के लिए हमें इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये पिछले साल रिपोर्ट आया था। Next is world tuberculosis report, फिर से एक हेल्थ के बारे में है, तो ये वर्ल्ड ट्यूबरकुलोसिस रिपोर्ट ये भी लाया जाता है डब्ल्यू एच ओ द्वारा। After that weekly epidemiological record, ठीक है, ये जो है एक वीकली इसको द्वारा पब्लिश किया जाता है, लेकिन एक इंपॉर्टेंट है हमारे लिए, इस वजह से हमने इसमें ऐड कर दिया। नेक्स्ट अब देखते हैं हमारा reports and indices publish by UNDP and UNEP. ठीक है, तो यूएनडीपी और यूएनईपी, इसमें सबसे पहले ये डेवलपमेंट है, United Nations Development Programme and United Nations Environmental Programme. ठीक है, तो ये दोनों अलग अलग है, बेसिक इसके बारे में कुछ डिफरेंस है वो आप जान लीजिए। तो देख लेते हैं इसके इनके द्वारा कौन कौन से रिपोर्ट जो है वो पब्लिश किए जाते हैं। तो सबसे पहले देखिए यूएनडीपी, यूएनडीपी द्वारा कौन सा रिपोर्ट लाया जाता है, तो जेंडर इनइक्वालिटी इंडेक्स, ठीक है, जेंडर इनइक्वालिटी इंडेक्स, ये भी इस साल के लिए हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, याद रखिए इसके बारे में, यूएनडीपी द्वारा लाया जाता है। Next is education development index, तो ये डेवलपमेंट है, डेवलपमेंट डेवलपमेंट, या यहाँ पे भी इनइक्वालिटी, इनइक्वालिटी क्यों आती है, क्योंकि आ, किसी पर्टिकुलर रीजन में डेवलपमेंट नहीं होगा तो इनइक्वालिटी के चांसेस ज्यादा होंगे, ऐसे कंसिडर कीजिए, और ये लाया जाता है यूएनडीपी द्वारा, ऐसे याद रखिए। नेक्स्ट देखते हैं अब हमारा UNEP, that is United Nations Environmental Programme. तो देखिए यहाँ पे है actions on air quality, next is global environment outlook and last is emission gap report. तो ये जो तीन रिपोर्ट है वो लाया जाती है यूएनईपी द्वारा, और साथ ही साथ यूएनईपी ने पिछले साल इंटरपोल के साथ मिलकर एक रिपोर्ट लाया था, पब्लिश किया था, I think पिछले जून या जुलाई में कुछ तो आया था, उसका नाम था the rise of environmental crime report, ठीक है। और इसमें बताया गया है कि जो हमारे एनवायरमेंटल क्राइम है ना वो फोर्थ लार्जेस्ट क्राइम्स है after drug smuggling, counterfeiting and human trafficking. ये मैंने इस इसलिए इसमें ऐड कर दिया क्योंकि इस पर मतलब ऐसे एक सीक्वेंस लगाने के लिए भी इसको मतलब क्वेश्चन पूछ लिया जा सकता है कि कौन से क्राइम्स हमारे सबसे ज्यादा होते हैं। तो ड्रग स्मगलिंग सबसे पहले, then counterfeit currency, next is human trafficking, और उसके बाद आता है हमारा एनवायरमेंटल क्राइम रिपोर्ट, ठीक है, ऐसे याद रखिए। और ये यूएनईपी एंड इंटरपोल इन्होंने मिलकर ये रिपोर्ट पब्लिश किया था, छोटी सी फैक्ट है, याद रखिए। नेक्स्ट देखते हैं अब हमारा ILO, that is International Labour Organisation, इसके द्वारा कौन से रिपोर्ट पब्लिश किए जाते हैं। तो देखिए फर्स्ट क्या है, global wage report, wage labour, ऐसे इसको याद रखिए। Next is world of work report, ठीक है, वर्ल्ड ऑफ वर्क रिपोर्ट, तो वर्क लेबर ऐसे मतलब हमें याद रखना पड़ेगा। Next is world social protection report, तो जो हमारे लेबर होते हैं, मतलब एक अनऑर्गेनाइज सेक्टर या फिर ऐसे कुछ लोग मैक्सिमम होते हैं इसमें, तो जो ये लोग होते हैं उनको हमें सोशल प्रोटेक्शन देने की ज्यादा जरूरत होती है, तो ऐसे इसको याद रखिए, वर्ल्ड सोशल प्रोटेक्शन रिपोर्ट लाया जाता है आईएलओ द्वारा। Next is world employment and social outlook, तो यहाँ पे भी एम्प्लॉयमेंट है, लेबर है, तो ऐसे कुछ इसको याद रखिए, world employment and social outlook. अब देखते हैं हमारा नेक्स्ट रिपोर्ट जो लाए जाते हैं यूनेस्को, यूनिसेफ एंड यूएनओडीसी द्वारा, ठीक है। तो ये अलग अलग है लेकिन मतलब काइंड ऑफ सेम थे, तो इसलिए हमने यहाँ पे ऐड कर दिया, मतलब ये कुछ कुछ लोगों को इसका कंफ्यूजन भी हो सकता है, तो देख लीजिए सबसे पहले इसके बारे में। यूनेस्को, यूनेस्को का सबसे पहले फुल फॉर्म अगर आपको पता होगा तो बहुत जो बातें हैं वो क्लियर हो सकती है। तो देखिए यूनेस्को का फुल फॉर्म क्या है, United Nations Educational Scientific and Cultural Organisation, ठीक है। तो देख लीजिए इसके कौन से रिपोर्ट पब्लिश किए जाते हैं, जेंडर पैरिटी इंडेक्स, ठीक है, gender parity index. Next is global education monitoring report, तो ये एजुकेशन है तो इसके लिए ये एजुकेशन लाता है, और साथ ही साथ ये मतलब बाकी भी रिपोर्ट जो है जेंडर पैरिटी इंडेक्स ये लाए जाते हैं यूनेस्को द्वारा। आफ्टर दैट यूनिसेफ, यूनिसेफ द्वारा कौन से रिपोर्ट लाए जाते हैं, United Nations Children's Emergency Fund, ठीक है। ये पहले इसका नाम अलग था लेकिन अभी इसका नाम जो है वो चेंज कर दिया गया है, और इसके लिए अभी ये रिपोर्ट जो कौन कौन से पब्लिश करता है, the state of the world's children report, मतलब जो हमारे दुनिया के बच्चों की कंडीशन कैसी है इसके बारे में होता है ये the state of world's children report. And next is report on the regular resources, regular resources के बारे में ये रिपोर्ट और ये बच्चों की कंडीशन कैसी, इसके बारे में रिपोर्ट यूनिसेफ द्वारा पब्लिश किया जाता है। और जो एक तीसरा हमने कहा था जो डब्ल्यू एच ओ के दौरान कि ड्रग्स के बारे में जो रिपोर्ट आते हैं वो अलग कैटेगरी में आते हैं, तो ये लाए जाते हैं United Nations Office of Drug and Crime, इस, इसके द्वारा ये लाए जाते हैं। तो देखिए इसके बारे में ये कौन कौन से रिपोर्ट लाता है, world drug report, next is global report on trafficking in persons and last is world wild life crime report. ठीक है, तो ये तीन रिपोर्ट है, इंपॉर्टेंट है तीनों हमें इस साल के लिए, देख लीजिए इसको एक बार फिर से। और एक है अभी लास्ट स्लाइड, उसमें हमने कुछ मिसलेनियस जो यूनाइटेड नेशन की बाकी ऑर्गन्स है इनके द्वारा जो रिपोर्ट्स लाए जाते हैं वो हमने ऐड कर दिए। देखिए सबसे पहला कौन सा है, United Nations High Commissioner on Refugee. तो ये भी हमारे लिए इस साल के लिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये जो है बॉडी ये न्यूज में थी, यूएनएचआरसी, इसके द्वारा लाया जाता है द ग्लोबल रिपोर्ट। ठीक है, द ग्लोबल रिपोर्ट सिंपल नाम है इसका, यूएनएचआरसी द्वारा लाया जाता है। नेक्स्ट देखते हैं हमारा United Nations Office for the Disaster Risk Reduction. तो ये भी हमारे लिए, ये मतलब ये दोनों जो है ये इस साल के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो देखिए इसका जो रिपोर्ट लाया जाता है उसका नाम है global assessment report. Global assessment report लाया जाता है United Nations Office for Disaster Risk Reduction द्वारा। आफ्टर दैट यूएन हैबिटेट, आप जानते हैं रिसेंटली यूएन हैबिटेट का इंडिया जो है वो हेड बन चुका है, हमारे वेंकैया नायडू सर जो है यहाँ पे है। तो देखिए मतलब न्यूज़ तो जो आई थी वो अभी मई में, मई मंथ में आई थी, लेकिन हमारे जो कुछ पेपर सेट करने वाले होते हैं इनको तो कुछ इसके बारे में मतलब पता हो सकता है ना, तो हो सकता है ये यूएन हैबिटेट जो है ये भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। तो देखिए इसके द्वारा कौन कौन से रिपोर्ट लाए जाते हैं, तो हैबिटेट है तो ये लाता है वर्ल्ड सिटीज रिपोर्ट, ठीक है, वर्ल्ड सिटीज रिपोर्ट। और दूसरा है हैबिटेट कमिटमेंट इंडेक्स, तो यहाँ पे भी हैबिटेट है, सिटीज है, ऐसे इसको याद रखिए यूएन हैबिटेट। और यूएन हैबिटेट का है ना बा, बाकी भी जो कुछ इन्फॉर्मेशन है वो देख लीजिए, क्योंकि बहुत ही रिसेंट न्यूज थी, हो सकता है इस पर कोई यूपीएससी क्वेश्चन फ्रेम कर दे। बाकी जो हमारा नेक्स्ट ग्रुप, नेक्स्ट जो है बॉडी वो है United Nations Sustainable Development Solution Network, यह है U N S D S N. इसके द्वारा कौन सा रिपोर्ट लाया जाता है, वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट। तो ये भी हमारे लिए एक इंपॉर्टेंट है। रिसेंटली इसका, इसका रिपोर्ट जो पब्लिश हुआ था आई थिंक मार्च मंथ में ही हमने हमारा जो रेगुलर वीडियो होते हैं डेली क्विज फॉर mcq, इसमें हमने इसके बारे में जो है वो क्वेश्चन फॉर्म किया था। और जो हमारा आज का लास्ट रिपोर्ट है वो है इंटरनेशनल सिविल एविएशन ऑर्गेनाइजेशन। ये जो बॉडी है ना ये इस साल न्यूज में थी, साथ ही साथ हमारे अभी जो उड़ान स्कीम आ रही है, साथ ही साथ ये जो ये बॉडी है इसने कहा है कि हमारी जो सिविल एविएशन की जो हमारी मतलब अभी जो इंडिया एक ऐसा देश है जो बहुत ही ज़्यादा रेट पे जो बढ़ोतरी जो है वो कर रहा है इस क्षेत्र में, ऐसा ये जो बॉडी है इंटरनेशनल सिविल एविएशन ऑर्गेनाइजेशन इसने बताया है। और इसने ना एक स्कीम जो है वो चलाई है, मतलब ये रिपोर्ट नहीं था, ये स्कीम थी जिसके बारे में, इस स्कीम के बारे में इसका रिपोर्ट जो था वो सुर्खियों में था, इस वजह से हमने ये इसी सेक्शन में ऐड कर दिया। देखिए कौन सा स्कीम है, carbon offsetting and reduction scheme for international aviation, इसका जो नाम है वो है कोर्सिया। ठीक है, तो कोर्सिया इस नाम से ये जो है हमारा इंटरनेशनल सिविल एविएशन ऑर्गेनाइजेशन, इसने एक रिसेंटली रिपोर्ट पब्लिश किया था। और ये जो है ना कोर्सिया, इसके बारे में एक जो रेगुलर वीडियो जो है ना ये यूट्यूब पे भी अवेलेबल है, आप देखिए उसको। मैं चाहे तो आपको डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक जो है वो प्रोवाइड करता हूँ, अगर मुझे फिर से मिलता है मैं ढूंढूंगा उसको और डिस्क्रिप्शन में हमारे एक लिंक जो है वो प्रोवाइड कर देता हूँ, वो भी इसके बारे में मतलब हमें अच्छे से इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, ठीक है। तो ये हमने कुछ 32 REPORTS है जो आज हमने कवर कर लिए है। देखिए फिर से एक दो बार जितनी बार आपको हो सकेंगे इतने इसके प्रयास कीजिए। और स्पेसिफिकली ये जो मिसलेनियस काइंड ऑफ जो टॉपिक है ना यहाँ पे, ये हमारे लिए क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसमें हमने कुछ ऐसे ही रिपोर्ट जो है वो ऐड कर दिए हैं जो जिसकी आने की चांसेस कुछ बाकी रिपोर्ट से ज़्यादा है, क्योंकि ये मतलब अलग-अलग है, हो सकता है इस पे कोई जो है क्वेश्चन फ्रेम किए जाए। तो देख लीजिए इन REPORTS को भी। और जी कल कुछ मतलब तबीयत ठीक नहीं थी तो हम बस एक ही वीडियो ऐड कर सके। देखते हैं आज जितना ज़्यादा हो सकेंगे उतने वीडियो आज पब्लिश करते हैं, जितना ज़्यादा हो सकेंगे उतने वीडियो आज डालते हैं। और, और एक जो वीडियो है और जो हमारा साइंस एंड टेक का मैंने कहा था वो भी हम आज दोपहर तक पब्लिश कर देंगे, ठीक है। So thank you so much and have a happy wonderful day ahead. Keep studying and all the very best.